हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की जो वीडियो है बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, जिसमें मैं तीन से चार tips & tricks बता रही हूँ जो कि पूजा में बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। तो अभी आप जो एक तरीका देख रहे होंगे कि एक प्लेट में मैं थोड़ी सी मैंने जो है सिंदूर रखा हुआ है और उसके बाद उसमें चावल रखे हैं। अब सिंदूर को पानी से मिक्स कर रही हूँ। तो बहुत से घरों में क्या होता है कि जब हम पूजा की थाली तैयार कर रहे होते हैं तिलक करने के लिए या मंदिर ले जाने के लिए, तो इस तरह से तैयार करते हैं। तो उसमें होता क्या है कि सारी चीज़ें मिक्स एंड मैच हो जाती हैं। कभी-कभी खाने की जो चीज़ होती है ना, जैसे कि मिठाई होती है, फल होते हैं, वो भी हमारे सिंदूर में सारे मिल जाते हैं। तो अब से ऐसा नहीं होगा, इसीलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। तीन से चार ट्रिक मैं बता रही हूँ। सबसे पहला जो हमारा हैक है वो ये है कि जो घर में सिरप आते हैं, उन सिरप के ऊपर इस तरह से ढक्कन लगे होते हैं जिससे कि हम नाप के दवाई देते हैं। तो इसमें मैंने दो बड़े लिए हैं ढक्कन और दो छोटे लिए हैं एक ही साइज़ के। आप चाहें तो एक ही से ले सकते हैं, इसमें कोई वैसा नहीं है कि बड़े या छोटे ही लेने हैं। और इन चारों को इस तरह से ग्लू से चिपका दीजिए। तो ये छोटी सी देखिए हमारी एक प्लास्टिक की ट्रे टाइप की बन गई है, जो कि बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। अब इसमें मैंने चावल रख लिए हैं, एक साइड चावल रख लेंगे, जिससे कि अब ये हम कहीं भी लेके भी जाएँगे ना या घर में भी यूज़ करेंगे तो बिखरेंगे नहीं। और दूसरी वाली डिब्बी में मैं साइड में इसमें सिंदूर रख ले रही हूँ। अब हम इस सिंदूर में डालेंगे पानी। तो अब आप इसको अच्छे से मिक्स भी करेंगे, हिलाएँगे भी ना, तो ये आपके जो है सिंदूर प्लेट में कहीं भी नहीं फैलेगा। हम फूल रखेंगे तो हमारे फूल, मिठाई, फल सब एक से रहेंगे। अब ये चार डिब्बी बन गई हैं। अब आप जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं, हल्दी, वंदन, कुमकुम, चावल, और उसी को उठा के अब आप रख लीजिए प्लेट के ऊपर। तो ये हमारा जो है फर्स्ट हैक है पूजा से रिलेटेड कि हम थाली इस तरह से भी तैयार कर सकते हैं बिना किसी खर्चे के। और बहुत ही आसान तरीका ये है हमारा, जिससे हमारी जो थाली है देखिए वो भी एकदम साफ़ रहेगी। और ये साइड से छोटी सी एक डिब्बी बन गई है। आप चाहें तो इसको बाद में जो फॉइल पेपर होता है उससे भी ढक के रख सकते हैं, बाद में भी यूज़ हो जाएगा। दूसरा हैक हमारा ये है कि जैसे कि सर्दी का टाइम है, घी जम गया है। अब चम्मच को तो हमने गर्म कर लिया है, गर्म करने के बाद हमने इसको इसमें लगाया है तो घी तो देखिए अच्छे से निकलने लग गया है। पर उससे पहले अब हम क्या करेंगे, हम सभी के घर में ना कपूर रखा होता है जिसको हम हवन में यूज़ करते हैं। उस कपूर के कुछ टुकड़े लेने हैं और उसको महीन महीन इस तरह से पीस लेना है। जैसे कि अदरक कूटने वाला जो खल्लड़ होता है मैं उससे कर रही हूँ, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। हमारा पर्पज़ है कि कपूर के टुकड़ों को एकदम महीन पाउडर जैसा बना लेना है। अब ये एक ही बार बना के रख लेना होता है, जिससे कि बार-बार हमें इस तरह नहीं करना पड़ेगा। तो मैंने ज़्यादा सा बनाया है। अभी देखिए एकदम महीन पाउडर जैसा पिस चुका है। अब इसको किसी भी एक छोटी डिब्बी जो भी आपके घर में खाली पड़ी हो उसमें निकाल के रख लेना है। तो ये देखिए एक छोटी सी डिब्बी है जिसमें मैं इस पूरे कपूर के पाउडर को इसमें रख लूँगी। तो क्या है, ये हमारा महीनों तक चलता रहेगा और बार-बार पूजा करते टाइम हमें कोई भी दिक्कत भी नहीं आएगी।
अब क्या करना है कि जो घी है, जो कि सर्दियों में जम चुका है, आरती को जलाने में हमें कई सारी जो है माचिस की तीलियाँ लग जाती हैं, तब जाके कहीं हमारी ये जोत है जलती है। अब से ऐसा नहीं होगा, आप इस ट्रिक के साथ करेंगे, आपको भी आसानी रहेगी आरती करने में और जल्दी से ये देखिए कंप्लीट भी हो जाएगी। तो घी को लगा लिया है आसपास और थोड़ा सा बत्ती के ऊपर लगा दिया था और उसके बाद ये पिसा हुआ कपूर लगा दिया है। कपूर बहुत जल्दी आग पकड़ता है। तो देखिए एक ही बार में हमारी एक ही माचिस की तीली से जोत जल के तैयार हो जाएगी। तो अब से जो झंझट रहता है ना, सर्दी में घी जम गया है, जोत को गर्म करना पड़ रहा है, घी को गर्म करना पड़ रहा है, तो ये आपका अब नहीं होगा। तो तीसरा हैक हमारा ये है कि इस तरह के देखिए बहुत सारे मिठाई के डिब्बे भी आ जाते हैं, इसमें दिवाली पे सोन पापड़ी भी आती है, इस तरह का डिब्बा होता है। तो अब हम ये फेंकेंगे नहीं। अब हमारा यूज़ क्या होने वाला है, जैसे कि मार्केट से जब भी हम कोई भी चाइनीज़ आइटम लेके आते हैं तो हमें इस तरह की डिब्बियाँ मिल जाती हैं रेस्टोरेंट से, जिसमें चटनी रखी हुई होती है। तो नॉर्मली घर में मैंने देखा है कि लोग फेंक देते हैं, पर इसको नहीं फेंकना है, ये हमारे बहुत यूज़फुल होने वाली है। तो एक में देखिए, एक डिब्बी में मैंने रख दी है इलायची। अब अलग अलग पैकेट्स में हम अपनी पूजा की चीज़ें रखते हैं, जैसे किसी में लौंग रख दी है, अभी इस पॉलीथिन में मैंने सुपारी रखी हुई थी। तो क्या है कि ढूंढना पड़ता है और फिर अलग अलग रख के कई बार हम भूल जाते हैं। तो सारी पूजा की जो चीज़ें होती है, लौंग, सुपारी, इलायची और जो चावल हैं, सिंदूर है, काफ़ी चीज़ें होती हैं, मिश्री है, तो ये हम एक ही डिब्बे में एक ही पूजा का डिब्बा बना के रख लेंगे और बार बार हमें बार बार किचन में उठ के नहीं जाना पड़ेगा, कोई चीज़ ढूंढनी नहीं पड़ेगी। फटाफट पूजा करते टाइम हमारा टाइम भी बचेगा और हम पूरे विधि विधान से सारे पूजा पाठ मंदिर में बैठ के कर पाएंगे। तो ये थे हमारे तीन से चार हैक जो पूजा घर से रिलेटेड थे, मंदिर से रिलेटेड जो मैं यूज़ करती हूँ, वही मैंने आपके साथ भी शेयर किए हुए हैं। तो इसी तरह की जो छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स होते हैं, मैं अपने आइडियाज़ शेयर करती रहती हूँ अपने इस चैनल पे। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे भी इस तरह के हेल्पफुल usefultips मिलते रहेंगे। और I hope आपको ये मेरे जो हैक्स हैं जो मैंने आपको बताए हुए हैं ये अच्छे लगे होंगे। तो कौन सा इसमें आपको यूज़फुल लगा है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, जिससे कि मुझे भी पता रहेगा कि मैं जो ये ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ ये वाकई में हेल्पफुल हैं भी या नहीं। So thank you so much इस वीडियो को पूरा देखने के लिए। और भी कई सारी वीडियोस मैंने शेयर की हुई हैं, जैसे कि बेड की चादर को बिछाने की ट्रिक और भी हैं, तो उनको भी देखना मत भूलिएगा।